हलो आप लगोगी पढ़ाई चल रही होगी सो मेरे प्यारे दोस्तों मैं निखिल गोयल आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने अनकेडमी परिवार पर अनकेडमी के चैनल पर जहां पर मैं आप सभी को बड़ी शिद्दत के साथ पढ़ाने का प्रयास करता हूँ देखे हम हम प्रयास कर सकते हैं सिर्फ हम रहा बता सकते हैं लेकिन उस रहा पर चलना आपको पड़ेगा मंजिल तक आपको पहुचना पड़ेगा हम आपको उठाकर नहीं रख सकते और एक बात याद रखना बाई चांस, मान लो हम आपको उठा कर रख भी देते है ना, उस चीज का मज़ा नहीं आएगा, वो जो एक अंदर का experience होता है ना, और जब तुम कुछ बन जाओगे, जब तुम बड़े इंसान बन जाओगे, तो एक बात याद रखना, कि जिस दिन तुमारी जिन्दगी में मोका आएगा, इतिहास के पन्ने लिखने का, तो तुम लिख नहीं पाओगे, क्योंकि तुम्हें तो किसी और ने उठा कर रखा ता, मेरी बात को समझने का प्रयास करिएगा, बहुत बीप में ये बात आप लोग समझ सकते हैं, तो मेरे पेरे दोस्तों, बाइद वे, फुल कंटेंट के साथ, फुल तैयारी के साथ, और फुल जोश के साथ आप लोगों के लिए आया हूँ, बस शुरू करने से पहले, आप लोगों को छोटी सी इंफोर्मेशन देना चाहता हूँ, बिकॉज, लेडिज और जेंटलमेन, अनकेडमी के प्लेटफॉर्म पर, आ आप लोगों को हर लेक्चर की PDF मिलती है, हर लेक्चर के नोट्स मिलती है, हर तीन सेशन के बाद एक personal live doubt session होता है, और हर lecture live होता है, टीचर ऐसा लगता है, मानो, direct interaction के साथ आप लोगों को पढ़ा रहे, मैं कोई तारीफ नहीं कर रहा, मैं कोई हवा में बाते नहीं कर रहा, मैं फेक्ट बता रहा हूं जो बाते होती हैं और एक छोटी सी बात जो हमारे प्लस के स्टूडेंट हैं वो इस चीज का दवाएं तो मेरे प्यरे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अनकेडमी के प्लेटफॉर्म पर मेरा प्लस कोर्स टार्ट हुआ है हल ही में प्लस कोर्स स्टार्ट हुआ है मात्र चार क्लास बीती है तो आप लोग अगर मुझसे अनकेडमी के प्लेटफॉर्म पर SSC जेई या भारत में होने वाले किसी भी PSC PSU की तयारी करना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं इंजीनियरिंग सीखना चाते हैं तो जुड़ सकते हैं मैं और मेरी टीम यहाँ पर फुल कम्प्लीट पेकेज आपको बढ़ाती है कम्प्लीट पेकेज का मींज टेकनिकल और रॉन टेकनिकल दोनों भारत के टॉप एडुकेटर आप लोगों को अनकेडिमी के प्लेटफॉर्म पर टेकनिकल नॉन टेकनिकल सब पढ़ा रहे हैं ठीक है तो मेरे बेरे बंदू एक छोटा सा कोड है एंजी लाइफ यह कोड इसना आपको याद रखना है क्यों क्योंकि यह कोड लगाने से आप लोगों को 10% का डिसकाउंट मिलता है प्लस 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 आप लोगों को फ्री टेस्स सीरीज मिल जाती है प्लस लेडीज और आप लोगों को टीचर से इंटरेक्ट करने का मोका मिलता है यह कोड यूस कर पर जुड़ना चाहता है पढ़ना चाहता है तो यह code यह list है exams की चाहे हो कोई भी exam हो भारत का अनकेडमी पर तयारी होनी चाहिए code use करवा सकते हो friend का फाइदा तो हो गई होगा साथ में तुम्हारा भी फाइदा होगा और वो क्या फाइदा होगा that is surprise for you yes बोला है तो होगा साथ में यह code कहाँ apply करना होता है मैं छोटी सी information दे दूँँ आप लोगों को that is the place जब भी payment करो last में लिखा होता है है वर referral code तो यहाँ पर आप लोग payment करेंगे ng live and this ng live will give you 10% discount plus free test series जिकनी भी duration के लिए course लेते हो मेरे according में आपको बताना चाहता हूं कि आप लोगों के लिए recommended जो duration that is एक साल या दो साल क्यों क्योंकि एक साल या दो साल में अलग-अलग teacher के test का पता लगते हैं अलग-अलग strategies पता लगती है बहुत नोट्स मता लगते हैं काफी optimum time रहता है मेरे according यह इसमें result आने के chances ज्यादा रहते हैं ठीक है cost की बात करूँ तो cost भी कम पड़ती है yes cost कम पड़ती है एक साल या दो साल की बात करूँ ठीक है ना तो अभी बात आती है मेरे पहरे दोस्तों छोटी सी बात so शुरू करेंगे अपना session बस मेहनत करनी है मेहनत करनी है और मेहनत करनी है और कोई बात ही नहीं करनी है ठीक है चलो तो by the way ladies and gentlemen आप लोगों की demand पर unacademy के platform पर let's crack SSCJ&A exam channel पर highway engineering start हो चुका है this is the first session session रोजाना रात नो बजए आप लोगों का session होगा अच्छा मैं छोटी सी बाते कर दूँ इसके साथ आपकी कि मैं इस session में आपको पढ़ानी क्या वाल हूँ that is the main thing ना अभी बात आती है देखो मैं आप लोगों को पहली बता दू इस session के अंदर आप लोगों को मैं पढ़ा अगर आप गेट की बात करते हैं तो गेट एक्जाम आप लोगों का 90% to 93% तक कवर अप हो जाएगा मतलब मैं question उस level के discuss करूंगा और अगर IES की बात मैं करता हूं तो IES आप लोगों का 85 to 92% तक कवर अप लेकर चलूंगा ठीक है तो कहने का मतलब है कि if you are preparing for any of the exam then this session can be helpful to you also और एक बात को समझना मेरी कोशिश रहती है मेरी कोशिश रहती है और मेरा पढ़ाने में जो मन लगता है मैं आपको पहली बता देता हूं मेरा जो मन लगता है पढ़ाने में प्यारे दोस्तों वो लगता है logic के बहाफ पर मतलब जो theory होती है वो तो होती ही है और जहां मेर मन लगता है ना एक बात याद रखना बड़ी शिद्दत से पढ़ातों जी जान से पढ़ातों जिसमें मन लगता है लॉजिक बताने में मेरा बहुत मन लगता है और जिस भी चीज के पीछे लॉजिक बताऊंगा ना वो चीज याद रखना वो लॉजिक ध्यान से सुनना बाकी का जो डाटा रहेगा चाहे वो उनलाइन टाइप हो चाहे वो प्रेक्टिस क्वेशन हो चाहे वो पूरा कंटेंट हो चाहे वो नोट सो सब मिल जाएगा बोर्ड पर लेकिन ये चीज है जो किताबों भी नहीं मिल सकती ये चीज है जो हर इंसान से नहीं मिल सकती ये चीज है जो सिर्फ एक्सपीरियंस से आती है और एक्सपीरियंस भी जब ही काम करता है जब खुद का दिमाग काम कर रहा हो तो मैं सोचता हूँ और सोचने के बाद आप लोगों को बताता हूँ लॉजिक का ध्यान रखना बस और कुछ नहीं बताना चाहूँगा बाइदवे स्टार्ट करते हैं देखे जो ये हाईवे इंजीनियरिंग होती है मेरी ये हाईवे इंजीनियरिंग प्यारे दोस्तों फिलाल मैं आपको बताना चाहूँगा आपके चार हिस्सों में डिवाइड है मतलब हम लोग इस हाईवे इंजीनियरिंग के अंदर क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वी आर गौइन टू We are going to study about the four units पहली जो unit आती है मेरी उसका नाम होता है Geometric Design क्या नाम होता है Geometric Design दूसरी जो मेरी unit आती है उसका नाम होता है Traffic Engineer तीसरी जो मेरी unit आती है उसका नाम है Pavement Materials Pavement Materials And the fourth unit that is very important ladies and gentlemen उसका नाम होता है Pavement Design Fourth unit का क्या नाम होता है Fourth unit का मेरा नाम होता है Pavement Design तो अभी एक एक unit के बारे में हलका हलका सा पढ़ते हैं फिर डिटेल में तो पढ़ नहीं है कि जो जो मेट्रिक डिजाइन होती है That is about the designing of the road मतलब जो मेट्रिक का मतलब क्या होता है उसकी dimension उसकी alignment Dimension और alignment of the road are designed in this unit ठीक है उसके बाद बात आती है कि आपको पता है आपकी road पर traffic का flow होता है और traffic के flow को regulate करने के लिए दुनिया भर की चीज़े use होती है जैसे red light हो गया काफी सारे instructions के boards लगे होते हैं हमारे काफी सारे direction के board लगे होते हैं Why are these boards used to? Because ताकि traffic का regulate अच्छे से हो सके ना traffic का flow है वो अच्छे से regulate हो सके तो हम अभी traffic के बारे में पढ़ रहे हैं अगली मेरी बात आती है मैंने भाई road को भी design कर लिया मैंने अपने traffic को regulate करने के लिए चीजे भी बना ली लेकिन जिस चीज़ पर मेरी road चलती है जिस चीज़ पर मेरा traffic चलता है यानि वो road वो road बड़ी मजबूत होनी चाहिए और आपको पता है हर चीज़ के बनाने से चाहे construction का कोई भी काम हो हमारा दिल से रिष्टा रहता है तो मैंने कहा कि अभी road का जिस material को use करने वाला हूँ और different type of the roads have been created in the recent era तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पर प्यारे दोस्तों कि road के material के बारे में जानकरी जानना बहुत जरूरी है क्योंकि road मेरी धंकी होनी चाहिए तो मैंने का यहाँ materials के बारे में पढ़ेंगे अच्छा materials में हम क्या-क्या पढ़ते हैं वो भी discuss कर लेते हैं चाहूँगा alignment of the role और उसके बाद मैं कहना चाहूँगा characteristics of the role यह तीन चीजे हम लोग इसके अंदर generally discuss करेंगे अभी बात आती है कि traffic engineering में क्या discuss होगा traffic engineering की मैं बात करूँ तो इसके अंदर generally मैं एक ही चीज बात करना चाहूँगा regulation of the flow regulation of flow traffic का flow धंग से होना चाहिए that is the regulation of the flow अभी इसके बाद मेरी बात आती है that is known to be as the pavement material सर material में generally क्या पढ़ते है एक तो होता है aggregate एक तो होता है आप लोगों का aggregate एक होता है ladies and gentlemen bitumen एक होता है bitumen तो हम generally, majorly दो ही चीजों को लेकर चलते है बाकि इनकी categories बनती है वो सब chapter में discuss करेंगे और चोथा मेरा हाथ है design तो design के basis पर तो पूरा codal चलता है पूरा codal provision हम लोग design में discuss करते हैं ठीक है ना? तो ये चार unit है और चारों unit को बहतरीन तरीके से कराऊंगा और बात आती है आपके doubts की तो doubts का solution कल में आपको बताता हूँ अभी तो पहला lecture है doubts किस तरह से discuss करने है doubts मैं आप लोगों के कैसे solve करूँगा कैसे आप लोगों तक मेरा interaction जाएगा ये मैं आपको कल बताता हूँ ठीक है? इसी के साथ बात को सुनिएगा मेरे पैरे बंदू जो भी पढ़ाऊंगा ना try to be live in the session जितना जादा आप लोग live आएंगे ये मेरा first session है तो मैं आज आप लोगों से interaction कम करूँगा लेकिन ये मेरा live session देखने का प्रयास जरूर करना क्योंकि कल से जो आपका session होगा मेरी पूरी कोशिश रहेगी अगर बच्चे live आते हैं ज्यादा से ज्यादा तो कि आपके live में doubt solve कर दो ये मेरी कोशिश रहेगी ठीक है तो ये काम कौन करेगा ये आपको करना है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बुलाना क्योंकि अगर कम बच्चे हुए तो मैं शायद आपसे live इंटरेक्ट ना कर पाऊ मेरा काम होगा पढ़ाना और आपका काम होगा पढ़ना यहां तक सिमित रह जाएगा बढ़ा मैं चाहता हूँ थोड़ा आपसी बाते बड़े आपसी संबंध बड़े ताकि मैं आपके doubt solve कर सकूँ तो थोड़ी सी महनत करना फाइदा कई ना कई आपका ठीक है बात आती है कि अभी इस unit के अंदर मेरे प्यारे दोस्तो आप लोगों को कहां से start करना है देखे सबसे पहली मेरी बात आती है कि in this unit we are going to start about the geometric design of the road geometric design करते क्यों है geometric design में क्या क्या आता है पहले उसकी बात करते है तो geometric design के अंदर सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा मेरी road की horizontal alignment आती है क्या क्या आता है मेरी road की horizontal alignment आती है मेरे road का cross section आता है मेरे road पे क्या क्या होता है वो सब आता है cross section of the road मेरे road की vertical alignment आती है मेरे road का vertical alignment आता है इस पर मेरे road पर हर section की जो भी dimension होती है शब्दो पर गौर फर्माईएगा मेरे road पर use होने वाले हर section की जो भी dimension होती है मेरे इस case में use होती है तो मैं कहना चाहता हूँ generally dimension तो आप लोग समझ गए हो चोथा word आप लोग लिख सकते है layout of the road plan layout of the road तो generally ये चार चीजे आप लोगों की geometric design में include होती है ये तो basic basic सी चीजे है एक एक चीज समझने आजेगी आपको थोड़ा सा patience करेंगे जिसके समझना आ रहो उसके बद मेरी बात आती है यहाँ पर कि आप लोग geometric design करते क्यों हो why should you do study about the geometric design of the road sir एक ही reason एक ही reason होता है आप लोग suppose करियेगा जैसे मैंने कहा यहाँ पर कि आप लोगों की एक road है और वो road जो है वो curve पर मैंने railway पढ़ाया थोड़े दिन पहले और railway पढ़ाने के दुरान मैंने एक शब्द यूज करा था super elevation तो मैंने आपको पढ़ाया था जैसे कि curve होता है कोई भी road अगर मुड़ती है तो मुड़ने के दुरान मेरे प्यारे दोस्तों होता क्या है कि road अगर मुड़ रही है and this is the outer side, this is the inner side तो आप लोग क्या करते है आप लोग outer side से अपनी road को थोड़ा सा उठा देते है ये आप लोगों ने देखा दिखोगा general life में इस उठाने को क्या नाम देते है इस उठाने को हम लोग नाम देते है मेरे प्यारे दोस्तों super elevation क्या नाम देते है Super Elevation इसका नाम होता है तो अभी बात आती है Question बनता है छोटा सा कि मैं Super Elevation क्यों देता हूँ Super Elevation मैं इसलिए देता हूँ ताकि मेरी गाड़ी जो है वो अराम से flow में निकल जये अगर Super Elevation नहीं देता तो मेरी गाड़ी की Speed को धीरे करना पड़ता नहीं तो गाडी फिसल जाती तो बात आती है यहाँ पर कि यह कैसे पता लगा यह पता लगा जोमेट्रिक डिजाइन से मैंने कहा है एक रोड है और उस रोड की कितनी चुडाई होनी चाहिए उस रोड पर कितना जादा немेकर किस हिसाब से Align करना है उस road पर गड़े कितने हैं यह सारी चीज़े कैसे पता लग रही है यह सारी चीज़े Geometric Design से पता लग रही है मैंने कहा कि आप लोगों का एक करव जा रहा है आपके पास दो- lavender option हो सकते हैं जैसे मैंने कहा कि यह करव आप पैसा भी दे सकते हैं करोवा पैसा भीस्टेति हो आपको इसली पता कैसे लग रहे आपको इसली पता कैसे लग ये पता लग रहे है। सवित अगल जोंटर क्जिफीशे divika वह पदे जनाइस ए मथे सदसुर mega to only increase the क्यों पढ़ते हैं हम इसको to only increase the efficiency of the road phenomena road के जितने भी function है ना उसकी efficiency बढ़ जाए example सुनो suppose कर्व वाली बात को लेकर चलता हूँ अगर वो गाड़ी मेर को धीरे करनी पढ़ती तो मैंने कहा कि एक गाड़ी थोड़ी है बहुत सारी गाड़ी होती है road पे आपको पता है वो कर्व पे जाम लग सकता है efficiency कम हो गई एक road पे brake मारने में आपको पता है आपकी गाड़ी के साथ-साथ road का भी नुकसान होता है material का नुकसान होता है वो नुकसान हो गया सर आपने एक चीज गौर्परमाई है अगर आप कभी एक road को देख रहे है road को देखते हुए road कभी सीधी नहीं फती ना-ना-ना-ना-ना सुपोध मैंने का यह road पीछे तक चल रही है एक कभी सीधी नहीं हुती ऐसे देखने में हमेशा हमेशा यह road बीच से उठी हूई होती है हमेशा कैसे पता लग रहा है यह जो metric design से भी पढ़ाओ बात आती है यहाँ पर कि यह road है यह बीच से उठी हूई है क्यों है ताकि आपका जो पानी है मैं एक example दे रहाँ छोटा सा एक example दे रहाँ ताकि आपका जो पानी है वो आसानी से drain off हो जाए आपका पानी आसानी से drain off हो जाए तो आप क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि सर वो drainage property को enroll कराने के लिए हम लोग road को बीच से उठा रहे हैं इसको क्या बूला जाते है बाद की बात है किया कर रहू है हर चीज में road की efficiency बढा रौ हर चीज में road की efficiency बढा रौ तो आपको एक चीज़ तो समझ में आ चुकी है कि road की efficiency को maximum बनाने के लिए geometric design को पढ़ा जाता है क्या समझ में आ गया मुझे यहाँ पर अभी मेरी इसके बात आती है प्यारे दोस्तों major major portion आज मैं discuss करने वाला हूं ताकि आप लोगों का interest डेवलप हो जाएगा feature में तो मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ क्या discuss करूँगा कौन कौन से factors हैं जो आपके geometric design को affect करते हैं factors affected the geometric design आपके geometric design को कौन कौन से factor affect करते हैं यह सारी चीजे मुझे आज discuss कर ली हैं सबसे पहला आता है मेरे पास that is known to be as the topography सबसे पहला मेरे पास आता है जिसको हम लोग कहते हैं topography now everybody knows everybody knows about this word what does this word means sir जो बतारों बस उतना ध्यान रखेंगे मैंने का top plus graphy एक नाम समझ में आ गया कई बच्चों को इसका मतलब नहीं समझ आता मैं सर्फ नाम से समझाऊंगा और आपको समझ आने की कोशिश करेगी तो top का मतलब क्या होता है sir उपर से और graph का मतलब क्या होता है सब को पता है representation is a graph sir उपर से किसी भी field को देख लो उपर से किसी भी field को देख लो जैसी दिखेगी वो है topography समझ आया जैसे मैंने कहा your observing of big area उस area में क्या-क्या लाए करता है नदी लाए कर रही है उस area में forest है उस area में road है उस area में railway line है यह सभी चीज़ा आप देख रहे हो उपर से यह topography है समझ में आया तो generally जब हम road design की बात करते हैं generally जब हम road design की बात करते हैं तो आपकी जो topography आती है मेरे प्यारे दोस्तों वो किस basis पर होती है तो आप समझ कर चलिएगा generally आपकी जो topography होती है उदर से हम slope का चीज़े समझ कर चलते हैं now what is slope धलान slope क्या होता है धलान होती है slope क्या होता है धलान होती है यह सब को पता होना चाहिए मैं आपको बताना चाहता हूँ इस धलान के basis पर आपकी road 4 तरीके से classified है इस धलान के basis पर आपकी road 4 तरीके से classified है तो मैं बताना चाहता हूँ कौन कौन सी है सबसे पहले category मेरे पास आती है that is known to be as the plane सबसे पहले category मेरे पास आती है वो कहलाती है plane उसके बाद मेरे पास आती है प्यारे दोस्तों वो कहलाती है rolling उसके बाद मेरे पास आती है that is known to be as the mountainous and then hilly that is known to be as the mountainous and then hilly road got it तो अभी in-in में कितना कितना slope होता है यह चीछ आप लोगों को समझ कर चलनी है important है बहुत exam में question पूशता है तो याद रखेंगे अगर आपके slope का अगर आपके road का slope 10% से कम आता है तो आपको कहना है प्यारे दोस्तों की यह plane road है अगर आपके road का slope 10 से लेकर 25% के बीच में लाए करता है तो यह कैसा है ruling road है अगर आपके road का slope 25% से लेकर 60% के बीच में लाए करता है that is what mountainous road और अगर आपके road का slope प्यारे दोस्तों 60% से बड़ा आता है that is what that is the hilly road now what does it mean what does it mean 60% का मतलब क्या है suppose मैं आपको example देता हूँ suppose मैंने कहा मेरे पास है 25% मेरे पास है 25% इसका मतलब क्या होता है 25% का मतलब होता है 25 upon me so that is equal to 1 upon 4 that is equal to 1 upon 4 1 upon 4 का मतलब क्या होता है कि आपकी जो road है वो 4 meter horizontal चल रही है तो 1 meter उठ रही है 4 meter horizontal चलने के बाद 1 meter उठ रही है यानि जो आपकी final road है वो इस तरीके की है फाइनल रोड आप लोगों की इस तरीके की है तो मैंने कहा if the road is of this kind then it is said to be as what it is said to be as the 25% gradient road ठीक है ना इस road को मैं 25% gradient road का नाम देता हूँ तो इस तरीके से आपको ये समझ कर चल रहा है ठीक है that is important आगे मेरी बात आती है एक छोट इसी चीज़ जो आप लोगों के एक्स्ट्रा में पढ़ती है एक मिट का पेशन्स करिएगा हाँ जी अभी इसी के साथ मैं छोटा सा एक्स्ट्रा चीज़ आप लोगों को बताना चाहता हूँ आज कल क्या है आज कल सिर्फ slope के basis पर question नहीं आता एक चीज़ और याद रखना कि रोड को हम लोग करवेचर के basis पर भी बताते हैं मतलब आप लोगों को यह चीज़ ध्यान रखना है कि terrain का जो distribution है यह लिख लो important point बनता है आप लोगों के लिए एक नए आप की है कि terrain का distribution जो है terrain distribution terrain distribution is also done on the basis of is also done on basis of on basis of what curvature curvature के basis पर भी हम अपने terrain का distribution करते हैं समझ के चलता है बात आती है whenever I am talking about the plain terrain अगर मैं यहाँ से अपने plain terrain की बात करता हूँ तो यह भी दो तरीके के होते हैं एक होता है आपका low curvature एक होता है आपका low curvature एक होता है आप लोगों का high curvature तो अभी curvature की unit क्या है अभी curvature की unit क्या है वो चीज भी पता होनी चाहिए तो मैं यहाँ पर लिखना चाहूँगा मेरे प्यारे बंदू इसको मैं रब करना चाहूँगा यहाँ से चल यहां पर मैं लिखना चाहूँगा करवेचर और करवेचर की युनिट क्या है आप लोगों की डिगरी पर किलोमेटर करवेचर कितना होगा और उसकी युनिट कितनी है डिगरी पर किलोमेटर यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है अच्छा बात आती है कि low के लिए कितना लाए करता है low के लिए value कितना होता है 0 से 50 के बीच मैं अगर plain terrain की बात कर रहा हूँ low curvature के लिए value होती है 0 से 50 अगर आप high curvature की बात कर रहे है plain terrain के लिए तो 51 से बड़ी ये बात आपको याद रखनी है similarly fair दोस्तो whenever you are talking about the rolling terrain whenever you are talking about the rolling terrain एक नई चीज है आपके लिए ध्यान रखेंगे जब मैं rolling terrain की बात करता हूँ तो low curvature और high curvature LC मतलब low curvature HC मतलब high curvature ये नोट से आप लोग बनाते रहेगा साथ की साथ इसका curvature कितना आता है 0 से 100 के बीच इसका curvature आता है 101 से बड़ा और generally 200 से छोटा 200 से छोटा ठीक है अभी बात आती है यहाँ पर तीसरा curvature आप लोगों का कौन सा था mountainous terrain तो mountainous terrain के लिए कितना आता है mountainous terrain के लिए low curvature एक होता है high curvature तो इसकी category कितनी मैं कहूंगा 200 200 जीरो से 200 के मीच यह लाए कर सकता है और अभी बात आती है यहाँ पर प्यारे दोस्तों जब यह 200 एक से बड़ा होगा तो यह high curvature की category में आएगा एक नई चीज थी आपके लिए याद रखेगा बहुत जरूरी बनती है ठीक है आप देखना चाओ तो यहाँ की table बन गई है यहाँ पर that is the table so इसको आप लोग याद करेंगे एक नई चीज है और exam में पूछी जा सकती है unit पर गौर फर्माईएगा चले आगे चावते हैं मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर आगे मेरी बात आती है कि topography के साथ साथ अब आप लोगों का second factor कौन सा आता है that is the design speed उसको भी गौर फर्माईएगे हम चले second factor मेरा यहाँ पर आता है मेरे प्यारे बंदू design speed देखो एक चीज समझ कर चलना मैं आप लोगों को table भी दिखा दूँगा लेकिन छोटी छोटी सी बाते there are six type of the road हमारे पास generally छे type की road होती है हाँ हमारे पास छे type की road होती है तो उन छे type की road पर अलग-अलग speed होती है जैसे कि मैं आपको कहता हूँ आपका एक national highway है और एक आपके घर के असपस की road है that is the village road क्या दोनों में गाड़िया same speed से चलती है नहीं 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 दोनों को अलग-अलग speed से डिजाइन करा जाता है और उनकी speed के basis पर ही सारी चीज़े design होती है गाड़ी speed से चल रहे है कितनी speed से चल रहे है कितना करव देना है कितना radius होना चीए कितना super elevation होना चाहिए, कितनी length होनी चाहिए, कितना distance travel करेगा, कहाँ पर क्या देना है, सब कुछ speed पी तो depend करता है, तो मैंने का, जो metric design speed पे depend करता है, तो there are six type of the road, पहली जो आपकी road आती है, that is the expressway, पहली जो आपकी road आती है, उसका नाम होता है expressway, और इसकी speed कितनी होती है, इसकी speed होती है, 120 km पर आर के आसपास, ठीक है, चाहिए, दूसरी जो मेरी आती है, that is the national highway, इसकी speed कितनी होती है, generally, 100 km पर आर के आसपास, हम लोग रखते कितनी है, इतनी, वैसे मैं एक table भी दिखाऊंगा, और उसमें आपको बताऊंगा, आपको याद किया क्या अगर मैं, तीसरी road मेरे पास आती है, प्यारे दोस्तो, that is the state highway, that is the state highway, चोथी road मेरे पास आती है, that is the MDR, क्या बोलते हैं उसको हम, major district road, चोथी road कौनसी आती है, major district road, major district road, अभी इसके बाद कौनसी road आती है, मेरे पास पाँचवी, major district road के बाद कौनसी road आती है, जो मेरे गाउँ से जुडेगी, that is known to be as other district road, क्या नाम दिया जाते हैं उनको, other district road, अभी बात आती है, छटी, that is known to be as the village road, देखो, अब बात को समझ कर चलना, एक चीज तो समझ में आता है, कि ये village road जो है, ये village road जो है, ये village road आप लोगों का कहां से कहां कनेक्ट होगा, other district road से, ये other district road आप लोगों का major district से कनेक्ट होता है, major district road आप लोगों का state highway से connect होता है state highway आप लोगों का national highway से connect होता है और national highway express highway से connect होता है means if you need to travel for the interstate pattern अगर आपको interstate travel करने में बहुत दूर की state है आप अपने गाउ से अगर निकलना चाहते हो तो गाउ से आप किस pattern से निकलेंगे guys गाउ से सबसे पहले village road फिर ODR फिर MDR फिर state highway और national highway से होते हुए अगर express way है तो आप express way से होते हुए अपने दूसरे state की तरब जाएंगे I hope so समझ आया होगा यहाँ पर मैं आप लोगों को एक table दिखाना चाहूँगा मेरे प्यारे दोस्तों और उस table के basis पर प्लीज एकी बात कहूँगा कि एक data जो दे रहा हूँ वो याद रखने का प्रयास करना ठीक है यह table आप लोगों को screen पर देख रहा होगा इस table में आप लोगों को चीज़े याद रखनी है क्या क्या याद रखनी है मैं बता देता हूँ और इस table के बाद मैं कुछ अलग भी बताने वाला हूँ आपको जो शायद आपको नहीं पता होगा नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे की जो speed जाती है plane terrain, rolling terrain, mountainous terrain और hilly terrain के लिए ruling और minimum दो शब्दार है ruling और minimum समझना actually जो speed होती है एक तो होती है design speed एक होती है minimum speed बात को समझना अभी minimum speed क्यों पढ़ते हैं question तो बनता है minimum speed हम लोग इसलिए पढ़ते हैं सुपोज आप highway पे travel कर रहे हैं और highway पे travel करते करते आपकी speed तो है 100 km परार की पट वहाँ पर आप 20 की speed से चल रहे हो sir आप 20 की speed से चल रहे हो आपके पीछे वाला 100 से चल सकता है अब ये बात बताओ तुम 20 से चल रहे हो और पडोस वाला वहीकल एकदम से सू यहाँ से भी सू शाय चल से hanbit तेज होगी क्यों होगी vacunется काह भीच में फसा रहे हो मिया तु दीरे चल रहो साइडवले तेज चल रहे है accident हो सकता है क्या वोलह मैंने accident हो सकता है अभी तुमें भी पता है accident हो सकता है क्यों हो रहे सर minimal चल रहे हो आप लो इसी लिए रोड की लिखी स्पीड भी देखी जाती है और हमारे भारत में इस चीचित का चलान नहीं है लेकिन फोरें में आप जाओगे निनिवम स्पीड का चलान होता है गाड़ी चल रही है तो इतने से जदा पर अगाड़ी की निमे चाहती है जाती है look बैदर वे मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पड कि आपको याद क्या करना है आप लोगों को ruling speed तो याद करनी ही है सब की ruling speed तो सब की याद करनी है लेकिन minimum speed किसकी याद करेंगे आप minimum speed सिर्फ और rolling और plane की याद करेंगे और किसी की नहीं करेंगे national highway ये के लिए और मेजर डिस्टिक रोड के लिए मेजर डिस्टिक रोड के लिए आपको ये तो याद कर नहीं है सिर्फ और सिर्फ आप 65 और 50 को याद करेंगे बाकि अदर डिस्टिक रोड और विलेज रोड के लिए आपके कोर्स में नहीं है और ये बहुत पहले से नहीं है क छोटा सा question दिया आप लोगों के लिए कि भीया question क्या बनता था आप लोगों का कि आप लोगों की ये speed zero क्यों है steep terrain में major district road की speed zero क्यों है क्योंकि प्यारे दोस्तों क्योंकि प्यारे दोस्तों हिली terrains में ऐसा कोई system नहीं आता कि वहाँ पर आप लोगों को village road से major district road पर निकलना पड़ेगा ना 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 वहाँ पर पहाड़ों पर road होती है और वो पहाड़ वाली road जो है वो ही road है और कोई road नहीं है और जब वो पहाड़ वाली road plane पर आती है तो direct national highway से connect होती है ठीक है तो पहाड़ों में आपका ना कोई minimum speed major district road के लिए ऐसा नहीं suggest होता तो एक question बनता है एक question बनता है कि major district road के लिए minimum speed कितनी है question railway के किसी exam में मैंने देखा हुआ है क्यों ये question बना क्योंकि exceptional है sir जीरो है exceptional है ठीक है ना ये बाद आपको याद रखनी है by the way जो भी speed है वो याद रखेंगे table में मैं कुछ बता नहीं सकता ये तो आपको याद करना ही है इसके बाद जो आपको अलग से पता लगेगा वो क्या है वो लिख लो आप लोग अब जो pattern बन रहे ना TCS मैं TCS के recording नहीं चल रहा से मैं PSC और PSU को लेकर चल रहा हूं तो मैं आप लोगों को कुछ extra data देऊंगा ठीक है ना तो अभी जो बता रहा हूं वो चीड़ आप लोग याद रखेंगे अभी मैं आपको बता रहो urban road की speed तो speed of urban roads, speed in urban roads आपके urban roads पर क्या-क्या speed आ सकती है सर urban road चार तरीके की होती है urban road चार तरीके की होती है arterial road, sub arterial road आज जो भी मैं आपको भता रहा हूं जो आपको नहीं समझ में आता वो आप Google करेंगे Google में भी नहीं समझ में आ रहा तो next lecture कल जो होगा comment करके मुझसे पूछेंगे आज मैं किसी से interact नहीं कर रहा कल interact करूंगा और कल आप लोगो get out भी लूँगा और बात समझ रही हो ना आप लोग बच्चे गुलाला ना बस ठीक है सबार्टीरियल उसके बाद मेरे पास आती है प्यारे दोस्तों यहां पर कलेक्टर रोड उसके बाद आती है कलेक्टर रोड और उसके बाद मेरे पास आती है लोकल रोड चार रोड आती है इनमें स्पीड कितनी कितनी होती है यह भी आपको याद रखना है तो स्पीड होत लेकिन दो मिनिट लग रही है याद करने में तो क्यों दो मिनिट की वज़े से अगर एक्जाम में आगे तो क्वेशन छोड़े इसलिए मैंने बता दिया आज से पहले नहीं पूछा बढ़ पूछ सकता है ठीक है चलो इसके बाद मेरे पास आती है प्यारे दोस्तो रोड रोड यूजर करेक्टर स्चिक में दो चीज़े आती है एक तो होता है आपका वहिकल और एक होता है आपका ड्राइवर दो चीज़े आती है रोड पर चलने वाली एक तो वहिकल भी रोड को यूज कर रहे है और एक ड्राइवर भी रोड को यूज कर रहे है तो वहिकल के के बारे में हम बाद में देखेंगे फिलाल में driver के बारे में आपसे बताना चाहता हूं तो लिख लो यहां पर दो चीजे include होती हैं पहला तो आप लोगों का होता है driver और फिर होता है आपका वहिकल तो मैं पहले driver के बारे में आपको बता दूँ फिर मैं आप लोगों को वहि सब्क चाहरी है मैं बास टेस्य चीजा करता हों तो ठाइवर मेरे दिमाग में आता है ड्राइवर का विजन केज़े कीज़्ता है ने ड्राइवर चला और एकदम से मेरी गाड़ी के आगे कोई बच्चा आ जाता है तो उस बच्चे को देखकर मैंने ब्रेक मार दे नहीं है एकदम से और मेरी गाड़ी रुक जाती है एकदम गाड़ी रुक रही है तुम्हें एक चीज तो पता है गाड़ी रुकेगी तो रोड को तो नुक तुमने लिया किस काम को करने के लिए रियक्ट करने के लिए रियक्ट करने के लिए जो समय लिया जाता है that is the reaction time तो मैं क्या बोलने वाला हूँ यहाँ पर time to take reaction nothing else, इतना समझ में आ रहा है क्या होता है reaction time react करने का total time जो driver के थू लिया जाता है that is the reaction time लिया जाता है प्यारे दोस्तों तीन से चार सेकंड जनरली आप लोगों का डाई सेकंड लिया जाता है जनरली कितना लिया जाता है धाई सेकंड का लेकिन मैक्सिमम कितना चलता है maximum कितना चलता है 4 second का चलता है किन के लिए जो aged person होते है जो बुड़े लोग होते है उनके लिए 4 second का होता है maximum अभी बात आती है minimum कितने का होता है young person जो होता है ये सबको पता है maximum कितना minimum का कई data नहीं पता होता तो वो भी लिख लो minimum कितने होता है आपका 0.5 second क्या 0.5 second से कम हो सकता है हाँ दुनिया में impossible कुछ नहीं है लेकिन according to design data 0.5 second से कम नहीं लेकर चलते practically possible है theoretically के नहीं लेकर चलते design इसके according ही minimum minimum इतना लेकर चलते है अब एक छोटी सी चीज reaction time को मद्दे नजर रखते हुए एक छोटी सी चीज आपको clear करवाना चाहता हूँ reaction time को मद्दे नजर रखते हुए आप लोगों का reaction time किस पर depend करते है तो लिख लो reaction time depends on reaction time depends on depends on peeve theory किस पर depend करते है peeve theory now what is the peeve theory what is the peeve theory have a concentration here pee का मतलब होता है perception pee का मतलब होता है perception उसके बाद आता है I I का मतलब होता है intellection I का मतलब होता है intellection E का मतलब आपका होता है emotion और V का मतलब आपका होता है violation या violence एक ही बात है ठीक है अब बात को समझना क्या बोल रहा हूँ perception क्या होता है suppose मैंने आपको कहा कि this is your brain यह क्या है यह आप लोगों का brain है यहाँ पर यह गाड़ी का एक बंदा आया और this is your car और एकदम से यह गाड़ी का object था तो इस object को देखकर यह क्या है object है और इस object को देखकर यह है आपकी car इस object को देखकर आपके दिमाग में एक message जाएगा तो जो message जा रहे न आपके दिमाग में जो message जा रहे जाने को बोलते message जाना सिर्फ message जाना उतने में जो time लगता है that is known to be as the perception यानि perceive करा क्या देखा तुमने वो message आपके दिमाग तक गया that is the perception आपके दिमाग के अंदर उस message को लेकर ideas जवलप होंगे बच्चों को न मीनिंग समझ नहीं आते हैं चीजों के मैं क्या बोलने वाला हूं मैं क्या बोलने वाला हूं आपर मैं जो बोलूँगा बस उतना याद रखना खोड़ आगा ठेक पी का मतलब trick की बात करूँ मै मेरे trick कैसे निखिल सर की trick वहियात निखिल सर की trick जो हवा में उड़ती है लेकिन काम आ जाती है मुझे तो वही चीज जो काम आ जाती है तो याद रखना मैं कोई कारीफ है नहीं कर रहा बट इतना याद रखना बाइदावे मैंने कहा perception का मतलब होता है आपके दिमाग के अ सोचना think about that क्या बोला मैंने यहाँ पर I am saying one thing that is the think about that thinking skill thinking skill अब think करने के बाद ना तुमारे एकदम से प्यारे दोस्तों जैसे पसीने छूट जाते हैं कई लोग घबरा जाते हैं कई लोग एकदम से अपना फेस चेंग कई लोग नॉर्मल ब्रेक मार दी कई लोग एकदम दे तो तुमारी body में जो भी चीज आ रही है ना तुमारी body पर जो तुमारे सोचिक हुई चीज का reaction हो रहा है thinking के बाद मैंने क्या बोला reaction on body क्या बोला मैंने यहाँ पर reaction on body that is emotion और उसके बाद जो आप action लेते हो ना जो आप action लेते हो that is the violence that is the violence violation के लोग वाइलेंस के लोग action ब्रेक मारना हा चारती जी आई अब समझना आपके brain के अंदर होता है इंटलेक्शन और emotion और आपके जो time में रहे हो एकदम से ब्रेक मार रहे हो that is known to be as the violation इतना समझ में आ चुका है अब ये एक और चीज आती है सब ट्रिक तो बता दो याद कैसे करो शुरो ना बढ़िया पी का मतलब परसीव करना पी का मतलब पहूचना क्या बूला मैंने पहूचना पी का मतलब पहूचना अभी कहां पहूच रहे दिमाग में पहूच रहे तो पी से पा और पी से पहूचना पी इतना समझ में आ चुक है तुम्हें क्लियर है आई फोर क्या होता है आईडियास I for Ideas E for Eagerness E for Eagerness Eagerness का मतलब सर अब करना क्या है उसकी जल्दी से इच्छुक हो रहे हो ना तुम तुम जल्दी जल्दी से Eagerness का मतलब जल्दी से उसकी चीज की तरफ जाने की सोच रहे हो खतम और V for Voilence ये सब ठीक है ठीक है ना V का कोई वो नहीं है इसी बात आती है कि वहीकल पर कैसे depend करता है आपका जो ये theory है ये आपके वहीकल पर कैसे depend करता है वो चीज़ अब discuss करते है चड़े तो दूसरी मेरी characteristics थी that is known to be as vehicle that is known to be as vehicle I want to say only one sentence about this वहीकल की जो भी dimension होती है वहीकल की जो भी dimension होती है उस पर depend करते है जैसे कि मैं बताता हूँ वहीकल की length, वहीकल की height, वहीकल की width that is all about the vehicle dimension वहीकल के weight पर भी depend करते है obviously एर एक बात बताओ ना कोई truck है लंबा कोई truck है चोटा, कोई double decker कोई single decker, किसी का वजन जादा, किसी का वजन कम, ये सारा road पर ही तो चल रहे तो road पर चल रहे, तो road की characteristics को वीरी करेगा तो road characteristics में दो चीज़े आती है, वहीकल और driver तो तुम्हें मैं एक अधी चीज़ लिखवा देता हूँ वैसे इसके बारे में मैं तुम्हें second unit में पढ़ाऊंगा ये ही लिख लो कि और किस-किस चीज़ पर depend करता है आपका ये और किस चीज़ की पर depend करता है अगली मेरी चीज़ आती है, that is known to be as volume वाल्यूम पर भी depend करता है, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ जोथी चीज़ मेरी आती है, वाल्यूम वाल्यूम ऑफ दे ट्रेफिक आपकी जो रोड है, ये जाहिर सी बात है कि आपकी जो रोड है, वो किसके लिए डिजाइन करी जाएगी जैसे मैं example देता हूँ यहाँ पर कि suppose आपकी रोड पर एक टाइम पर बहुत ज़्यादा ट्रेफिक चल रहा है कि तुम अपनी रोड को किसके लिए डिजाइन करते हो वो चीज़े तुमें समझ में आ चुकी है आगे मेरी बात आती है प्यारे दोस्तों यहाँ पर ये ये फेक्टर आपके टोटल डिजाइनिंग पर डिबेंड करते हैं तो हम लोगों ने इस फेक्टर जो भी अपने पड़े हैं वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है इसके बाद मेरी रोड से रिलेटेड मेरे पास आता है अब इसको समझते हैं यह मेजर थिंग है क्रोस सेक्शन एलिमेंट आप दा रोड मैं आप लोगों को एक पिक्चर दिखाना चाओंगो इसी से रिलेटेड और चले मैं बनाई देता हूँ पिक्चर में आप लोगों को जो समझाना चारा था वो भी लाया नहीं मैं पिक्चर में वैसी बना देता हूँ आपकी रोड पर क्या-क्या होता है सबसे पहले तो प्यारे दोस्तों आपको पता है आपकी रोड पर एक काले कलर की रोड होती है काले कलर की रोड का मतलब जहां पर वहीकल चलता है उस काले कलर की रोड के साथ में आपने देखा होगा जनरली एक मिट्टी की रोड होती है जनरली एक मिट्टी की रोड होती है यह टाले कलर की pavement के साथ में मिट्टी होती है ठीक है उस मिट्टी के बाद क्या होता है थोड़ी सी दूरी पर आपकी नालिया होती है और वो नालियों के बाद आपकी रोड खता अब जनरली क्या होता है मैं वो आप लोगों को बता देता थोड़ा सा देखिए क्या होगा यहां पर इसको बोला जाता है कैरेजवे क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है कैरेजवे और इसको बोला जाता है प्यारे दोस्तों जो यह कैरेजवे के साथ में आता है इसको बोला जाता है शोल्डर ठीक है यह क्या है यह है आप लोगो की drains, अब इन drains के साथ में क्या होता है, वो चीज़ आप लोग समझ कर चलना, दोनों तरफ दोनों तरफ आप लोगों की कुछ line होती है, वो line कैसे clear करनी है आप लोगों को ladies and gentlemen एक line आपकी आती है that is the road line, further building line and further control line इन चीज़ों को समझना बहतरी इन चीज़ बताने जा रहो हूँ अभी ये है आपकी road line ये है आपकी road line ये है आपकी building line और ये है आप लोगों की control line ये क्या है आपकी control line ये road line क्या कावन करती यहाँ पर भी होगी जब उदर है तो same इदर भी होगी चलो बना लेते हैं जल्दी से चीज़े और clear रहेंगी हमें तो ये मैंने ऐसे बनाया तीन line मेरी यहाँ पर आएगी इस तरीके की that is the road line building line and control line काम के इनका काम के इनका लिखवा देतो हूँ लिखवाने के साथ साथ तुम्हें समझ में आजेंगी चीज़े road line का क्या काम होता है road line का आप लोगों का काम क्या होता है यहाँ पर road line का आपका काम होता है it controls it controls what it controls the future growth of the road it controls the future growth section of the road कहने का मतलब है प्यारे दोस्तो कि suppose आपकी ये road तो है पहले तो बीच में इतनी सी है ये road पहले तो बीच में इतनी सी है need to increase the width of the road or increase the section of the road so that वो population को बरदाश्ट कर सके तो maximum एक limit होती है maximum एक limit होती है कि आप अपनी road को इतने तक बढ़ा सकते हो आप अपनी road को total road के बीच में बढ़ा सकते हो मतलब road line के बीच में बढ़ा सकते हो कोई problem नहीं है ठीक है आगे के मेरी बात आती है फिर building line का क्या परपस है उसको भी देख लो building line limits the building line it limits the building boundary बस इतना समझ में आ जाएगा तुमें building line तुमें क्या बताती है कि building line से आगे कोई भी building नहीं आनी चाहिए वो road पे किसी तरह का disturbance नहीं होना चाहिए building line का मतलब उससे आगे building नहीं आनी चाहिए so what is the function of the control line what is the function of the control line I will say only one thing control line means it is under the control of the government it is under it is under control of government it is under control of government इतना समझ में आने की अवश्यक्त आती है अब clear करना क्या बोल गया भाई ये control line का function क्या है अब जैसे मैं आपको बताता हूँ दिल्ली का example लेता हूँ दिल्ली में metro आई है metro आने के बाद जिन लोगों के घर road के किनारे थे वो सभी हट चुके और तो और एक गली के पीछे एक गली बाद जो घर आ रहे थे उनको भी सरकार को हटाना पड़ा तो क्या होता है कि सरकार का road line के आगे तक भी कुछ control होता है सरकार का road line तक आगे तक भी कुछ control होता है तो वो control जो होता है प्यारे दोस्तो अप लोगो का कैसे कैसे क्या चलता है वो चीज clear करना कि future में आप लोगो को जब road बढ़ानी पड़ती है जैसे road के width आपने बढ़ाई तो उसी के साथ सथ building line के width भी जाएगी control line भी ओर दूर जाएगी तो इसके according क्या होता है कि सरकार के हाथ में control होता है कि वो future में यहां तक जा सकती है लोगों को पैसा दे सकती है कोई ऐसी दिक्कत नहीं जाएगी समझने का प्रयास करना that is the control line अब एक और चीज यहां से कि बात आती है कितनी कितनी क्या होती है वो चीज आपको discuss करनी है और आपके लिए important बन सकती है मैं बस इतना ही आपको बताना चाहूँगा कि जब आप plain terrain की बात करते हैं और mountainous की बात करते दो क्या होता है major major ठीक है अब इसके साथ में आप लोगों को एक और चीज बताना चाहता हूँ प्यारे दोस्तों कि यहां पर यह जो रोड लाइन से अंदर तक का distance होता है road line to road line तक का distance होता है इसको बोला जाता है road land boundary क्या बोला जाता है road land boundary और यहां पर मेरी बात आती है प्यारे दोस्तों कि आप लोगों का total total जो इधर तक का distance होता है यह इसको क्या नाम दिया जाता है जो यह distance है आप लोगों का इसको क्या नाम दिया जाता है इसको नाम दिया जाता है यहाँ पर boundary control line boundary control line यह चीज़ आप लोगों को याद रखनी है अभी इसके बाद एक और बात आती है यहाँ पर कि आप लोगों की major thing अब मैं आपको diagram दिखाता हूँ यह यह तो समझ में आ चुका होगा जो भी मैंने बताया अब प्रॉपर diagram में देखते हैं तो और चीज़े clear होँगी चले diagram में देखते हैं तो और चीज़े आप लोगों को clear हो जाएंगी यहाँ से यह diagram आप लोगों को visible हो रहा होगा अब इस diagram के अंदर आप लोग देख सकते हैं ladies and gentlemen के आप लोगों का क्या क्या कौन सा function है आप लोग देखेंगे that is the carriage way that is the carriage way यहाँ पर आप देखेंगे roadway कितना होता है roadway में एक चीज़ अभी मैं लिख आँगा इस चीज़ को आपको उसके बाद मेरी बात आती है प्यारे दोस्तो right of way क्या होता है वो मैंने बताया नहीं है अभी बताऊंगा boundary, building और control, same road, building और control line आती है इनके बीच के distance को क्या क्या बोला जाता है वो मैं आभी आपको बताऊंगा थोड़ा सा सबर करेंगे that is the width between the building line and width between the control line यह आपका section है you can take the screenshot of this अब मेरी बात आती है दो तिन शब्द आप लोगों को नए सुनने को मिले that is roadway, that is roadway, now what is the roadway इसके लिए भी लिख लो roadway क्या होता है, roadway के लिए मैं आपको लिखना चाओंगा that is the carriageway that is the carriageway plus two shoulder, that is the carriageway plus two shoulder अभी shoulder समझ में आ रहे है न, मैंने तुम्हें पढ़ाया नहीं है बट इतना समझ में आ रहे है, road के किनारे जो मिट्टी का portion होता है जहाँ पर कई बारी गाड़ी खराब हो जाती है तो खरी कर देते हैं गाड़ी खराब होती है तो गाड़ी खरी कर देते हैं और गाड़ी पर पत्तों की टहनिया बांद देते हैं ताकि समझ में आ जाए कि गाड़ी खराब है होता है, देखा होगा, उसको कहते हैं shoulder, ठीक है न तो दो shoulder, दो shoulder और दो shoulder और एक carriageway, यह दोनों मिलके एक roadway बनाता है ठीक है, उसके बाद मेरी बात आती है, यहां से प्यारे दोस्तों, right of way क्या होता है, वो भी समझना नाम की महत्वता को जानने का प्रयास करना, नाम अगर समझ में आ गया तो तुम्हें काम भी समझ में आ जाएगा right of way क्या होता है, right of way की मैं बात करूँ, suppose यहां पर आपकी road चल रही है, यह चीज़ clear करेंगे, suppose यह आपकी road है, यह पूरी आपकी road है, यह आपकी road चली ऐसे, अभी आपको पता है, इस road के किनारे किनारे प्यारे दोस्तों, आप लोगों की यह है bedding line, आप लोगों की यह ह road line, यह क्या है आपकी, that is the road line, इसको मैंने क्या बोला, यहां पर, that is the road line, and that is the proper road, that is the road, तो जितनी भी आपकी यह length आ रही है, जितनी भी आपकी यह length चल रही है, मेरी बात को समझने का प्रयास करना, एक road line से एक road line तक, और यह पूरी की पूरी length के along, यह पूरी की पूरी length के along आपका पूरा right है कि आप अपना रास्ता बना सकते हैं, दुबारा सुनो मेरे शब्दों को मैंने कहा कि एक road से पूरा का पूरा आपके पास एक right है आप एक सरकार हो, आपके पास एक right है कि उस road line to road line के बीच में आप road को expand कर सकते हो obviously कर सकते हो मैंने क्या बोला आपको that is known to be as what that is known to be as the right of way उसको बोला जाता है प्यारे दोस्तो right of way ये चीज़ आप लोगों को समझ कर चलनी है बहुत ज़्यादा जरूरी आती है अब इसके बाद मेरी बात आती है यहाँ पर प्यारे दोस्त right of way समझ में आ चुका है कि road line से road line के बीच का distance होता है मेरे पास पूरा right है रास्ता बनाने का that is right of way अब एक और चीज जितना भी पढ़ा है ये जितना भी आप लोगों ने पढ़ा है मेरे प्यारे दोस्तो मेरी खयाल में तो एक बारी रिवाइस कर लेना चाहिए आप लोगों को ताकि रिवाइस होने के बाद चीज़े clear हो जाएंगे ठीक है एक बारी रिवाइस कर लो फिर इसके बाद आप लोगों का cross section element के बहुत सारी चीज़े जो आपको पढ़नी और बहुत अच्छी लगेंगी आपको और major major चीज़े हैं मैं लिखकर ही पढ़ाऊंगा क्यों लिखकर पढ़ाऊंगा reason पता लगेगा भी आप लोगों को जितना भी शुरू से पढ़ा एक बार ही रिवाइस कर लेते हैं ताकि आप लोगों को चीज़े clear रहेंगी और लास्ट में जब हम पढ़ी हुई चीज़ों को देखते हैं तो शायद दिमाग में और जादा घुशती है तो शायद को जड़ा possibility की तरफ convert करते हुए वीडियो चलाएंगे चले तो शायद कर देखते हैं पढ़ी हो चीज़ों कर दो चेंगी हुए झाल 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 करने इस टेबल से बहुत बड़ी आपको एक्जाम में क्वेशन देखने को मिलेगा ठीक है? चलो अभी आगे देखते रो इसी को पूरा झाल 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 टुमरो अनवर्ट गौट इस यह हाइवे इंग्जीनिरिंग का फस्स लेक्चर था फस्स हमने स्टार्ट करा है लेकिन कल के बाद से हम काफी कुछ स्पीडली और एफेक्टिवली लेकर चलेंगे और मेरी कोशिश रहेगी मैं लिखके पढ़ाऊ क्योंकि मैं पिक्चर दिखा सकता हूँ लिखके पढ़ाने का एक मात्र ये रीजन भी था कि आप लोग को लास्ट में में रिवाइस करा सकता हूँ अगर मैं लिखके नहीं पढ़ाऊंग तो रिवाइस नहीं करा पहूँगा So I hope so you are better understanding this concept और यह revision का बहुत अच्छा तरीका मुझे लगा इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आया So thank you for continuously watching me जैहिन जै भारत जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और last में मैं एक पारी revision करवाना चाहूँगा किस चीज का recall करवाना चाहूँगा कि Unacademy के platform पर मेरा course start हो चुका है आप लोग पढ़ सकते हैं मुझसे और मेरे course में पढ़ने के लिए आप लोगों को NG live code का यूज करना है and this code will give you 10% discount on overall cost So मेरे प्यारे दोस्तों बनियेगा मेरे साथ क्या code है NG live और इट ना प्लस के course पर तो चलते हैं बाई